Welcome back to my YouTube channel Paper Hacker. आज हम आपके लिए फिर से एक नया क्वेश्चन लेकर आए हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 18 है आपका। क्वेश्चन नंबर 18 कह रहा है आयनन विभव क्या है, आयनन विभव क्या है इसका, और कह रहा है इसको प्रभावित करने वाले कारकों को समझाइए, ठीक है। आयनन विभव क्या है और इसको प्रभावित करने वाले कारकों को समझाइए, ठीक है। What is ionization potential, explain various factors which affect it, ठीक है। आयनन विभव क्या है, मतलब आयनन विभव और अगर हम आयनाइजेशन एनर्जी की बात करें तो वो दोनों चीज़ें एक ही होती हैं, ठीक है। आयनाइजेशन एनर्जी अगर आपसे पूछ ले, आयनन ऊर्जा, आयनन ऊर्जा या आयनन विभव, ठीक है, दोनों क्या होते हैं आपके, सेम होते हैं, ठीक। तो इस ये बताना है कि ये होता क्या, उसके बाद कौन कौन इसको प्रभावित कर सकता है, ठीक है। ऐसे कौन से आपके कारक हैं जो इसको प्रभावित कर सकते हैं, वो आपको बताना है, ठीक। चलिए हम शुरू करते हैं। और यदि आप हमारे YouTube चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ ही पास में लगे बेल आइकन को दबा दें, जिससे कि आपको सभी प्रकार के वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे, ठीक है। तो चलिए हम बात करते हैं आंसर की। कहाँ गया ये, आ गया। कह रहा है आयनन विभव या आयनन ऊर्जा, ठीक है, आयनाइजेशन पोटेंशियल और आयनाइजेशन एनर्जी। किसी तत्व के एक किसी तत्व के एक युक्त गैसीय परमाणु, किसी तत्व के एक युक्त गैसीय परमाणु के बाह्य कोश में से एक इलेक्ट्रॉन को एक इलेक्ट्रॉन को पूर्ण रूप से बाहर निकालने में जितनी ऊर्जा की आवश्यकता पड़ती है उसे उस तत्व का आयनन विभव क्या कहते हैं, आयनन विभव कहते हैं, ठीक है। अब देखो किसी तत्व के एक युक्त गैसीय परमाणु से, ठीक, युक्त मतलब उसके कोई, अगर हमारे पास एक कोई ऐसा एलिमेंट है, कोई तत्व है जिसके कोश में, बाहरी कोश में अगर आपके पेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन, दो इलेक्ट्रॉन अगर आपके बाहरी कोश में हैं तो उनमें से किसी एक इलेक्ट्रॉन को बाहर निकालने के लिए जितनी हमें ऊर्जा देनी पड़ेगी या जितना हमें ऊर्जा की आवश्यकता होगी वही क्या कहलाएगी आपकी, इसकी आयनन विभव कहलाएगा, ठीक है। क्या कहलाएगा, आयनन विभव, या कहलाएंगे हम क्या कहते हैं उसको, आयनन ऊर्जा कहते हैं, ठीक है। तो बाहरी कोश में से किसी तत्व के, वो तत्व हमारा कैसा होगा, गैसीय, कैसा होगा, गैसीय परमाणु, ठीक। अगर मैं यहाँ पर बात करूँ, मान लो ए है हमारे पास, ए क्या है, गैसीय परमाणु है, इसके बाहरी कोश में से हमने क्या करा, एक इलेक्ट्रॉन निकाल दिया, क्या कर दिया, एक इलेक्ट्रॉन निकाल दिया। तो इस इलेक्ट्रॉन को निकालने में जितनी ऊर्जा खर्च हुई, ठीक है, वही क्या कहलाएगी आपकी आयनन ऊर्जा। मान लो यहाँ पर कितनी होगी, इलेक्ट्रॉन वोल्ट पर एटम, इतनी ऊर्जा अगर यहाँ पर इसकी खर्च हो गई तो हम क्या कहेंगे, कहेंगे कि ये जो एटम है इसकी आयनाइजेशन एनर्जी कितनी है आपकी, 25 इलेक्ट्रॉन वोल्ट पर एटम है, ठीक है। कह रहा है आयनन विभव को इलेक्ट्रॉन वोल्ट प्रति परमाणु, क्या कहते हैं, ये इसकी इकाई है, इलेक्ट्रॉन वोल्ट प्रति परमाणु, इलेक्ट्रॉन वोल्ट पर एटम, या किलोजूल प्रति मोल, क्या, किलोजूल प्रति मोल, केजे पर मोल।
में व्यक्त करते हैं। ये इसकी ऊर्जा है, आपको ध्यान रखनी है। आयनन विभव और आयनन ऊर्जा का मात्रक क्या होता है, किलो जूल पर मोल भी व्यक्त कर सकते हैं, और आप और क्या कह सकते हैं, इलेक्ट्रॉन वोल्ट प्रति परमाणु, ठीक है। आयनन विभव को आई अक्षर से किससे प्रदर्शित करते हैं, कैपिटल I से इसको प्रदर्शित करते हैं, ठीक है। और कह रहा है आयनन विभव को आयनन ऊर्जा भी कहते हैं, इसको क्या कहते हैं हम, आयनन विभव को आयनन आयनन ऊर्जा भी कहते हैं, ठीक है। ये आपको ध्यान रखना है। आयनन विभव को हम आयनन ऊर्जा के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। तो किसी परमाणु के कोश से इलेक्ट्रॉन को निकालने में कितनी ऊर्जा खर्च करनी पड़ेगी, वही कहलाएगी हमारी आयनन ऊर्जा, ठीक है, या आयनन विभव। बात करें यहाँ हीलियम की, ठीक है, तो हीलियम हमारे पास एक गैसीय परमाणु है, इसमें से हमने क्या करा है, एक इलेक्ट्रॉन निकाल दिया है, ठीक है, एक इलेक्ट्रॉन आपका बाहर आ गया, तो इसकी जो आयनन ऊर्जा होगी या आयनन विभव होगा वो कितना हो जाएगा, I one बराबर आपका हो जाएगा twenty four point six E B, क्या हो जाएगा, ई बी, ठीक है, इलेक्ट्रॉन वोल्ट पर एटम। यही अगर हम बात करें, देखो एक इलेक्ट्रॉन निकल गया, अब इसका इसके कोश में एक इलेक्ट्रॉन और बचा हुआ, वो दूसरा इलेक्ट्रॉन भी अगर हम निकालेंगे तो ये क्या हो जाएगा, इसका आई टू का मान क्या हो जाएगा, आई टू का मान, तो यहाँ पर एच ई प्लस प्लस हो जाएगा, ठीक है। पहले एक इलेक्ट्रॉन निकाला था फर्स्ट स्टेप में, सेकंड स्टेप में हमने क्या करा, इस एच ई के अंदर दूसरा इलेक्ट्रॉन था इसके कोश में, वो भी हमने बाहर निकाल लिया, ठीक है। तो पहला इलेक्ट्रॉन निकालने के लिए हमें कम ऊर्जा की आवश्यकता पड़ेगी, ठीक, और दूसरा इलेक्ट्रॉन दूसरा इलेक्ट्रॉन निकालने के लिए हमें अधिक ऊर्जा की आवश्यकता पड़ेगी। दूसरा इलेक्ट्रॉन निकालेंगे तो हमें अधिक ऊर्जा देनी पड़ेगी, ठीक है। ऐसा क्यों होता है कि दूसरा इलेक्ट्रॉन निकालने में हमें अधिक ऊर्जा की आवश्यकता होती है, क्यों? क्योंकि कह रहा है देखो हीलियम परमाणु में से पहला इलेक्ट्रॉन बाहर निकालने के लिए केवल आपको कितनी ऊर्जा चाहिए होगी, 24.6 इलेक्ट्रॉन वोल्ट ऊर्जा की आवश्यकता पड़ती है, ठीक है। कह रहा है यह हीलियम का प्रथम आयनन विभव I one है, इसको हम क्या कहेंगे, प्रथम आयनन विभव I one कह देंगे, ठीक है। अब कह रहा है एच ई प्लस में से, अब क्या बना, इससे हमने एक इलेक्ट्रॉन निकाल दिया तो आपका एच ई प्लस बन गया। अब कह रहा है उसमें से भी, उसमें से एक इलेक्ट्रॉन और निकालने के लिए आपको 54.4 इलेक्ट्रॉन वोल्ट ऊर्जा की आवश्यकता पड़ती है। कह रहा है यह हीलियम का द्वितीय आयनन विभव है, क्या है, हीलियम का द्वितीय आयनन विभव है, ठीक है, आई टू इसको हम कह देंगे, ठीक है। तो ये दो ऊर्जाएं होंगी, दो इलेक्ट्रॉन निकाले हमने। देखो एच ई की अगर हम बात करें तो एच ई का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास कितना होता है, वन एच टू, परमाणु क्रमांक दो, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास आपका क्या हो जाएगा, वन एच टू हो जाएगा। तो इसके कोश में कितने इलेक्ट्रॉन होंगे, दो इलेक्ट्रॉन होंगे, ठीक है, पहला इलेक्ट्रॉन और ये आपका दूसरा इलेक्ट्रॉन। अब देखो नाभिक से नाभिक और इलेक्ट्रॉन के बीच में जो आकर्षण बल लग रहा है, क्या लग रहा है, आकर्षण बल लग रहा है इनके बीच में।
तो ये नाभिक इलेक्ट्रॉन को अपनी ओर खींच रहा है, तो खींचने से हमें क्या होगा, इसको ऊर्जा देंगे तभी ये इलेक्ट्रॉन निकलेगा। जब ये इलेक्ट्रॉन निकल जाएगा तो यहाँ इलेक्ट्रॉन की कमी हो जाएगी, एक इलेक्ट्रॉन रह जाएगा। अब नाभिक और इलेक्ट्रॉन के बीच में जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होगा या आकर्षण बल लगेगा वो कैसा होगा, पहले की तुलना में अब ज़्यादा हो जाएगा। इसलिए अब हमें एक इलेक्ट्रॉन बचे हुए एक इलेक्ट्रॉन को बाहर निकालने के लिए अधिक ऊर्जा की आवश्यकता होगी, ठीक है। इसीलिए पहला आयनन विभव क्या होगा आपका, कम होगा, जबकि दूसरा आयनन विभव कैसा होगा, ज़्यादा होगा, ठीक है। ये आपको ध्यान रखना है। कह रहा है किसी तत्व के द्वितीय आयनन विभव का मान उसके प्रथम आयनन विभव के मान से सदैव कैसा होगा, अधिक होगा। कैसा होगा, अधिक होगा, ज़्यादा होगा, ठीक है, जैसे यहाँ दिख रहा है। इसका कारण यह है कि एक इलेक्ट्रॉन निकालने के बाद बने धनायन में से, एक इलेक्ट्रॉन निकालने के बाद बने धनायन में आपका जो प्रभावी होगा, प्रभावी नाभिकीय आवेश अधिक हो जाता है। प्रभावी नाभिकीय आवेश यही होता है कि मतलब जो न्यूक्लियस है इलेक्ट्रॉन को, बाहरी कोश वाले इलेक्ट्रॉन को कितनी तेजी से अपनी ओर अट्रैक्ट कर रहा है, आकर्षित कर रहा है, वो बढ़ जाएगा। पहले एक नाभिक था, उसके बाहर हमने देखे थे कि दो इलेक्ट्रॉन थे हमारे, भाई एच ई के ये आपका नाभिक हो गया और इसमें एच ई परमाणु में कितने इलेक्ट्रॉन थे आपके, दो। अब देखो यहाँ पर एक नाभिक इन दो नाभिकों को <clears throat> मतलब जिस बल से अपनी ओर आकर्षित कर रहा है, कुछ भी मान लो वो बल क्या है, मान लिया वो बल क्या है, एक्स बल है, ठीक है। अब यहाँ से एक इलेक्ट्रॉन हमने निकाल दिया, अब एक इलेक्ट्रॉन निकाल दिया, अब ये जो बचे हुए एक इलेक्ट्रॉन को अट्रैक्ट करेगा वो क्या होगा, वो अब ज़्यादा हो जाएगा पहले की तुलना में, ठीक है, पहले की तुलना में क्या हो जाएगा, ज़्यादा हो जाएगा, ठीक है। वही कह रहा है नाभिकीय आवेश, अब प्रभावी नाभिकीय आवेश कैसा हो जाता है, अधिक हो जाता है, जिससे धनायन से धनायन के इलेक्ट्रॉन नाभिक की ओर अधिक बल से आकर्षित होते हैं। क्या होते हैं, अधिक बल से आकर्षित होते हैं, किधर, नाभिक की ओर, ठीक है। अब जब अधिक बल से आकर्षित होंगे तो उनको निकालने के लिए हमें और अधिक ऊर्जा की आवश्यकता पड़ेगी। यही कारण है कि प्रथम प्रथम आयनन विभव से सेकंड आयनन विभव आपका हमेशा ज़्यादा होता है और इलेक्ट्रॉन का को बाहर निकालना कठिन हो जाता है हो जाता है। कह रहा है इसी प्रकार द्वितीय आयनन विभव का मान द्वितीय तृतीय आयनन विभव का मान आपका द्वितीय आयनन विभव के मान से अधिक होगा। मतलब कि जो आयनन फर्स्ट आयनन विभव होगा, सेकंड और थर्ड अगर हम इनमें कंपैरिजन करें तो सबसे सबसे ज़्यादा आयनन विभव किसका होगा आपका, थर्ड का। फर्स्ट से फर्स्ट वाला के सेकंड वाले से कम होगा और थर्ड वाले से सेकंड वाला कम होगा, ठीक है। तो आयनन विभव के अगर हम ऑर्डर की बात करें तो सबसे कम आयनन विभव किसका होगा आपका, फर्स्ट वाले का होगा, ठीक है। यहाँ पर देखो ये हमारा क्या है, कोई गैसीय परमाणु है, कैसा, गैसीय आपका परमाणु है, ठीक है, जिसको हमने एम मान लिया। अब यहाँ से एक इलेक्ट्रॉन निकालना है हमें, कितना इलेक्ट्रॉन निकालना है, एक इलेक्ट्रॉन निकालना है, तो उस तो इसको हम क्या कहेंगे, प्रथम आयनन विभव, जिसको हम I one कहते हैं, ठीक है। अब देखो इसमें एक एक इलेक्ट्रॉन निकाल दिया, अब इसी में से हमें दोबारा एक इलेक्ट्रॉन और निकालना है, तो हमने यही फिर ले लिया और इसको हमने क्या कह दिया, सेकंड स्टेप में आई टू कह दिया, ठीक है। तो यहाँ से कितने इलेक्ट्रॉन निकल गए आपके, दो इलेक्ट्रॉन निकल गए। पहले स्टेप में हमने एक इलेक्ट्रॉन निकाला था, दूसरे स्टेप में आपके कितने इलेक्ट्रॉन निकल गए, दो इलेक्ट्रॉन निकल गए। अब इसमें से हम एक इलेक्ट्रॉन और निकालना चाहें तो हम क्या करेंगे, I am plus plus को ले लेंगे, तो इसमें से एक इलेक्ट्रॉन हम और निकाल देंगे। अब कितने इलेक्ट्रॉन निकल गए आपके, तीन इलेक्ट्रॉन, और ये स्टेप कौन सी है आपकी, थर्ड, तो हम इसको क्या कह देंगे, I three. अब देखो इनमें अगर हम आयनन विभव की बात करें तो सबसे ज़्यादा आयनन विभव किसका होगा, थर्ड वाले का होगा। किसका होगा, जिसमें से हमें ज़्यादा इलेक्ट्रॉन निकालने पड़ गए, ठीक है। तो I three का आयनन विभव ज़्यादा हो जाएगा, उसके उससे कम हो जाएगा आई टू का, और सबसे कम क्या हो जाएगा आपका I one का, ठीक है। ये आपका ऑर्डर हो जाएगा आयनन विभव का, ठीक है, ध्यान रखना। नेक्स्ट कह रहा है आयनन विभव को प्रभावित करने वाले कारक, ठीक है, factor affecting the ionization potential. आयनन विभव को कौन कौन से ऐसे फैक्टर हैं जो उसको प्रभावित करते हैं, ठीक है। तो आयनन विभव निम्न कारकों पर निर्भर करता है। नीचे आपके कुछ फैक्टर दे रखे हैं, कुछ कारक दे रखे हैं जिन पर आयनन विभव का मान जो है निर्भर करता है, ठीक है। तो सबसे पहले अगर हम बात करें तो कह रहा है परमाणविक त्रिज्या, ठीक है, एटॉमिक रेडियाई। परमाणविक त्रिज्या पर भी इसका मान जो है डिपेंड करता है। किस तरह से करता है देखते हैं। कह रहा है परमाणु की त्रिज्या बढ़ने पर नाभिकीय विभव, परमाणु की त्रिज्या बढ़ने पर आयनन विभव कम होता जाता है। जैसे जैसे आपके परमाणु की त्रिज्या बढ़ती जाएगी वैसे वैसे आपका आयनन विभव का मान जो है वो कम होता जाएगा। क्यों होता जाएगा? कह रहा है किसी भी सतह, किसी भी समूह में परमाणु भार या क्रम लिख लो यहाँ पर, क्रम बढ़ेगा या भार बढ़ेगा, ठीक है। परमाणु क्रमांक क्रमांक बढ़ने के साथ नए कक्षक भी बढ़ते हैं, ठीक है। जब हम किसी समूह में जाओगे तो क्या होगा, परमाणु क्रम बढ़ता जाएगा। जब परमाणु क्रमांक बढ़ेगा तो क्या हो जाएगा, नए कक्ष बढ़ते जाएंगे उसके, ठीक है, यानी कि एक और नया कक्ष उसमें ऐड होता जाएगा। इससे क्या होगा, नए कक्ष बढ़ने से परमाणु त्रिज्या भी बढ़ती जाती है। मान लो पहले अगर हम बात करें हाइड्रोजन की, किसकी, हाइड्रोजन की, तो परमाणु क्रमांक क्या होता है, वन एस वन, तो इसमें केवल कौन सा होगा, एक ही कक्ष होगा। अगर यहीं पे हम कार्बन की बात कर लें, परमाणु क्रमांक छः, तो क्या हो जाएगा, वन एस टू, और ये आपका टू एस टू, और ये आपका कितना हो जाएगा, टू पी टू। अब इसमें देखो एक और नया कक्षक ये ऐड हो गया, ठीक है, नए कक्षक आपके ऐड होते जा रहे हैं। कह रहा है जिससे नाभिकीय तथा इलेक्ट्रॉन में आकर्षण बल कम होता जाता है। जैसे जैसे नाभिक से दूर इलेक्ट्रॉन जाएगा, कक्षक बढ़ते जाएंगे, वैसे वैसे क्या होगा, नाभिक और नाभिक और इलेक्ट्रॉन के बीच में जो आकर्षण है वो कैसा होता जाएगा आपका, कम होता जाएगा, और इजीली इलेक्ट्रॉन वहां से बाहर आ जाएगा, ठीक है।
आकर्षण कम होता जाता है तथा इलेक्ट्रॉन को निकालने के लिए कम ऊर्जा की आवश्यकता होती है, ठीक है। नाभिक से जितने ज़्यादा दूर इलेक्ट्रॉन होगा उतनी ही ऊर्जा हमें कम देनी पड़ेगी, यानी कि इलेक्ट्रॉन उतनी ही आसानी से निकल जाएगा, ठीक है। तो ये हो गया नंबर एक आपका किसका, परमाणविक त्रिज्या, ठीक है। परमाणुक त्रिज्या भी इसको प्रभावित करती है, ठीक। सेकंड अगर हम बात करें, दूसरा कह रहा है आपका नाभिकीय आवेश, ठीक है, न्यूक्लियर चार्ज। तो न्यूक्लियर चार्ज इसको किस तरह से इफेक्ट करता है देखते हैं। कह रहे हैं किसी भी आवर्त में आप बाएं से दाईं ओर कहाँ जाएंगे, जब आप बाईं ओर से दाईं ओर जाएंगे, ठीक है, यानी कि हम कह सकते हैं लिथियम से फ्लोरीन की ओर जब आप जाएंगे तो कह रहा है आयनन विभव की मात्रा मात्रा बढ़ जाती है। क्या हो जाती है, आयनन विभव की मात्रा बढ़ जाती है। क्यों बढ़ जाती है, कह रहा है क्योंकि नाभिक पर आवेश बढ़ता जाता है। नाभिक पर क्या है, आवेश बढ़ता जाता है तथा इलेक्ट्रॉनों की संख्या भी बढ़ती जाती है, ठीक है। जैसे जैसे परमाणु बढ़ता जाएगा नाभिक पर आवेश बढ़ता जाएगा और उसमें इलेक्ट्रॉनों की संख्या आपकी क्या हो जाएगी, बढ़ती जाएगी, ठीक है, जिससे नाभिक तथा इलेक्ट्रॉन के बीच में आकर्षण बल बढ़ता जाता है। अब नाभिक और इलेक्ट्रॉन के बीच में क्या होगा भी, आकर्षण बल जो है ज़्यादा बढ़ता जाएगा, ठीक है। कह रहा है अतः अतः आयनन विभव भी बढ़ जाता है। आयनन विभव क्या होगा, ज़्यादा होगा। जब नाभिक और इलेक्ट्रॉन के बीच में अट्रैक्शन ज़्यादा होगा तो हमें ऊर्जा ज़्यादा देनी पड़ेगी। जब ऊर्जा ज़्यादा देंगे तो उसका आयनन विभव भी कैसा होगा, ज़्यादा होगा, ठीक है। जितनी ऊर्जा ज़्यादा उतना ही उसका आयनन विभव ज़्यादा, ठीक। तो ये हो गया आपका नाभिकीय आवेश के आधार पर, ठीक है। थर्ड कह रहा है अंदर वाले इलेक्ट्रॉन अंदर वाले इलेक्ट्रॉन कक्षों का परिरक्षण प्रभाव। क्या है, अंदर वाले इलेक्ट्रॉन कक्षों का परिरक्षण प्रभाव, ठीक है, जिसे हम शील्डिंग इफेक्ट भी कहते हैं। क्या कहते हैं, शील्डिंग इफेक्ट कहते हैं, ठीक है। Shielding effect of inner electron shells, ठीक है, अंदर वाले इलेक्ट्रॉन कक्षों का परिरक्षण प्रभाव के, के आधार पर हम देखते हैं कि इसको कैसे वेरी करते हैं, ठीक है। कह रहा है बाहरी कक्ष के बढ़ने पर, भाई जब बाहरी कक्ष है, मान लो ये पहली कक्ष है आपकी ये वाली, ठीक है, इसके एक और सबसे बाहरी मान लो ये कक्ष है। कह रहा है बाहरी कक्ष के बढ़ने पर आंतरिक कक्षों में इलेक्ट्रॉन की संख्या बढ़ती जाती है। क्या होता है, बढ़ती जाती है। जब बाहरी कक्ष कब बढ़ेगी, जब अंदर वाली सेल पूरी तरह से भर जाएगी, यानी कि उसमें जितने इलेक्ट्रॉन आने होंगे मैक्सिमम वो पूरी तरह से आ जाएंगे या भर जाएंगे, तभी हम एक नई सेल हमें और मिलेगी, ठीक है। तो क्या होगा, पहले इलेक्ट्रॉन की संख्या क्या होगी आपकी, बढ़ जाएगी, ठीक है। और कह रहा है आंतरिक इलेक्ट्रॉनों के द्वारा प्रतिकर्षण, अब क्या होगा, उसमें एक रिपल्सन लगेगा, ठीक है। आंतरिक इलेक्ट्रॉनों के द्वारा क्या होगा, प्रतिकर्षण बल बढ़ जाता। तथा कह रहा है नाभिक और नाभिक और बाहरी इलेक्ट्रॉन के बीच में आकर्षण बल कम हो जाता है। अब देखो नाभिक और बाहरी इलेक्ट्रॉन के बीच में आकर्षण आपका क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, लेकिन नाभिक और भीतर वाली भीतर वाली जो कोश होगी आपकी उसके बीच में आकर्षण कैसा होगा, ज़्यादा होगा। देखो।
ये यहाँ पर देखो, अच्छा ये आपका क्या है, नाभिक है, ठीक है। ये आपकी क्या है, पहली कोश है, ये क्या है आपकी सेकंड कोश, और ये क्या है आपकी थर्ड कोश। जैसे जैसे कोश बढ़ती जाएगी, कब बढ़ेगी, जब इसकी अंदर वाला ये पूरा हो जाएगा, ठीक है। मान लो सेकंड में कितने आते हैं आपके, आठ इलेक्ट्रॉन आते हैं। जब ये आठ इलेक्ट्रॉन आ जाएंगे और फर्स्ट में आपके दो इलेक्ट्रॉन है, ठीक। जब ये आठ इलेक्ट्रॉन आ जाएंगे तभी आपको थर्ड कोश मिलेगा, ठीक है। तो देखो होगा क्या, जो पहले कोश होगी उसके इलेक्ट्रॉन नाभिक के, उसके इलेक्ट्रॉन और नाभिक के बीच में जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होगा यानी कि आकर्षण होगा वो कैसा होगा, अधिक होगा। अब देखो पहली कोश और सेकंड कोश के बीच दोनों में इलेक्ट्रॉन भरे हुए हैं, पहली कोश मतलब बाहरी कोश और उससे अंदर वाली कोश दोनों में इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है। तो इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन आपस में क्या करते हैं, प्रतिकर्षण करते हैं। क्या करते हैं, प्रतिकर्षण करते हैं, ठीक है, रिपेल करते हैं, प्रतिकर्षण, एक दूसरे को प्रतिकर्षण करेंगे। लेकिन जो नाभिक होगा वो भी बाहरी इलेक्ट्रॉनों को कुछ ना कुछ अपनी ओर आकर्षित करेगा, ठीक है, अट्रैक्ट करेगा। तो यही है आपका क्या कहलाता है, शील्डिंग इफेक्ट कहलाता है। क्या कहलाता है, शील्डिंग इफेक्ट कहलाता है। भी नाभिक तो सबसे बाहरी कोश के इलेक्ट्रॉनों को अपनी ओर खींच रहा है, लेकिन उससे अंदर वाले कोश के जो इलेक्ट्रॉन है वो बाहरी कोश के इलेक्ट्रॉनों को क्या कर रहे हैं, प्रतिकर्षित कर रहे हैं, ठीक है। तो यही प्रभाव हमारा क्या कहलाता है, शील्डिंग इफेक्ट कहलाता है। क्या कहलाता है, परिरक्षण प्रभाव हम इसको कहते हैं, ठीक है। देखो क्या हो जाएगा, आकर्षण बल आपका कम हो जाएगा, ठीक है, नाभिक और बाहरी कोश के इलेक्ट्रॉनों के बीच में, ठीक है। सबसे बाहरी कोश के इलेक्ट्रॉन और नाभिक के बीच में क्या होगा, जो अट्रैक्शन होगा या आकर्षण बल होगा वो कैसा हो जाएगा, कम हो जाएगा, ठीक है। ये आपको ध्यान रखना है। अतः आयनन विभव भी आपका कम हो जाएगा। वे जब आकर्षण ही कम होगा तो बाहरी कोश वाला इलेक्ट्रॉन तो आसानी से निकल जाएगा, यानी कि हमें बहुत कम ऊर्जा की आवश्यकता पड़ेगी, तो आयनन विभव भी आपका कैसा हो जाएगा, कम हो जाएगा, ठीक है। कह किसी समूह में ऊपर से नीचे की ओर बढ़ने पर आयनन विभव के मान कम कम होने का दूसरा कारण यही है। क्या है, यही, ऊपर से जब आप नीचे आओगे तो आयनन विभव, जब ऊपर से नीचे आओगे तो आयनन विभव का मान कम होता जाता है, क्यों, इसी के कारण, ठीक है। जब नया कोश आएगा तो बाहरी कोश और अंदर वाले कोश के इलेक्ट्रॉनों के बीच में जो आपका प्रतिकर्षण लगेगा और नाभिक सबसे बाहरी सबसे बाहरी कोश के इलेक्ट्रॉन को अपनी ओर खींचेगा, तो वह उतना ज़्यादा स्ट्रांग, मतलब उनके बीच में जो है आकर्षण उतना ज़्यादा शक्तिशाली नहीं होगा, ठीक है। तो वहाँ पर क्या हो जाएगा, आयनन विभव का मान आपका कम हो जाएगा, ठीक। तो ये हो गया आपका पॉइंट नंबर तीन जो हमने देखा था। नेक्स्ट फोर की अगर हम बात करें, कह रहा है एस अथवा पी इलेक्ट्रॉन के निष्कासन का प्रभाव, एस अथवा पी इलेक्ट्रॉन। तो देखो इफेक्ट ऑफ शॉर्ट इलेक्ट्रॉन कह रहा है किसी दिए गए एन के मान के लिए, अब एन के मान के लिए जैसे कोई आपका एस पी डी एफ कोई भी सेल हो सकता है, बाहरी इलेक्ट बाह्य इलेक्ट्रॉनों द्वारा बने आवेश मेघ की बेधन सीमा का क्रम, भाई कोई हमारे पास एन का मान है, ठीक है, एस हो पी हो या डी हो, इसमें से क्रम दे रखा आपको एस पी डी एफ होता है, ठीक है। अब कह रहा है अतः इन कक्षकों के इलेक्ट्रॉनों का आयनन विभव क्रम भी यही होगा। क्या होगा भाई, आयनन विभव क्या हो जाएगा आपका एस पी डी और एफ, यानी कि सबसे ज़्यादा आयनन विभव किसका होगा आपका, एस वाले का होगा। क्यों होगा, क्योंकि एस वाले की अगर हम बात करें तो उसमें केवल एक ही कोश होता है और उसमें इलेक्ट्रॉन आपके कितने होते हैं, केवल दो इलेक्ट्रॉन होते हैं। तो नाभिक और इलेक्ट्रॉन के बीच में जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होगा वो कैसा हो जाएगा, बहुत ज़्यादा हो जाएगा। तो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ज़्यादा होगा, इनकी इनके बीच में आकर्षण अगर ज़्यादा होगा तो इलेक्ट्रॉनों को निकालना थोड़ा कठिन हो जाएगा, ठीक है। तो इसमें क्या हो जाएगा आपका आयनन विभव ज़्यादा हो जाएगा। पी की अगर हम बात करें तो पी में क्या हो जाएगा आपके पास कितनी सेल आ जाएंगी, कुछ सेल और बढ़ जाएंगी, ठीक है। अब देखो क्या हो जाएगा, ये इलेक्ट्रॉन पी वाले इलेक्ट्रॉन में क्या करेंगे, प्रतिकर्षण करेंगे। क्या करेंगे, प्रतिकर्षण करेंगे। लेकिन कर्षण, लेकिन यहाँ पर जो नाभिक है वो भी सबसे बाहरी इलेक्ट्रॉन को अपनी ओर आकर्षित करेगा, तो वो इतने अधिक बल से आकर्षित नहीं कर पाएगा क्योंकि इलेक्ट्रॉन रिपेल कर रहे हैं, नाभिक खींच रहा है। तो यहाँ पर कैसा हो जाएगा, इनके बीच में जो आकर्षण होगा सबसे बाहरी कोश के इलेक्ट्रॉन और नाभिक के बीच में इलेक्ट्रॉनों के नाभिक के बीच जो आकर्षण होगा वो कैसा होगा, बहुत कम होगा और ये इलेक्ट्रॉन आसानी से निकल जाएगा, ठीक है। तो हम कह सकते हैं कि पी का जो आयनन विभव होगा वो एस से कम होगा। इसके आगे आपका आता है डी, तो इसमें कुछ और सेलें आपको मिलेंगी, ठीक है। तो उसमें क्या होगा, जैसे जैसे सेल बढ़ता जाएगा, ठीक है, जैसे जैसे आपका कोष बढ़ता जाएगा एक नया कोष मिलता जाएगा एन के लिए, ठीक है। कोई एन का मान दे रखा है एस पी डी एफ, तो नया कोष अगर आपका बढ़ता जाएगा तो इलेक्ट्रॉन और नाभिक नाभिक के बीच में जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है या आकर्षण बल है वो कैसा होता जाएगा, कम होता जाएगा, ठीक है, क्योंकि इलेक्ट्रॉन की दूरी बढ़ती जा रही है। तो वही क्या हो जाएगा आपका वहाँ पर आयनन विभव का मान भी कम होता जाएगा, ठीक है। यही कहने का मतलब है इसका। नेक्स्ट कह रहा है कक्षकों का पूर्ण अथवा आधे भरे होना, कक्षकों का पूर्ण अथवा आधे भरे होना, कक्षक या तो पूरी तरह से भरे हों या आधे तरह से अगर भरे हों तब भी ये क्या करते हैं, आयनन विभव को प्रभावित करते हैं, ठीक है। किस तरह से करते हैं, फुल फील्ड और हाफ फील्ड, फुल फील्ड और हाफ फील्ड ऑर्बिटल्स की अगर हम बात करें तो कह रहा है वह परमाणु जिनके कक्षक पूर्णता भरे हों, कैसे भरे हों, पूरी तरह से भरे हों या अपनी क्षमता से इलेक्ट्रॉनों की संख्या आधी हो या अपनी क्षमता से इलेक्ट्रॉनों की संख्या आधी हो। मान लो अगर मैं बात करूं पी की, किसकी, पी कक्षक अगर मैं यहाँ पर ले लूँ तो पी में कितने इलेक्ट्रॉन आते हैं आपके, छः इलेक्ट्रॉन यहाँ पर आ जाते हैं। तो ये कैसा है आपका, पूरा भरा हुआ है। कैसा है, पूरा भरा हुआ है। इसकी क्षमता यही है कि ये छः इलेक्ट्रॉन रख सकता है। लेकिन अगर यहाँ पर मैं बात करूँ, इसमें तीन इलेक्ट्रॉन डाल दूँ तो ये कैसा हो जाएगा आपका, पूरा आधा भरा हो जाएगा, यानी कि अपनी पूरी क्षमता से आधा। कैसा है, अथवा अपनी क्षमता से इलेक्ट्रॉनों की संख्या आधी हो। क्षमता कितनी है इसकी, छः की, लेकिन संख्या कितनी है यहाँ पर, तीन है, तो हम कह सकते हैं कि क्षमता से आधी संख्या है इसमें, ठीक है। अधिक स्थायी होते हैं, तो ये दोनों आपके कैसे होंगे, अधिक स्थायी होंगे। कैसे होंगे आपके, अधिक स्थायी, ये आपको ध्यान रखना है। बे कोश या बे इलेक्ट्रॉन जिनके कोश में, जिनके कक्षक में जितने इलेक्ट्रॉन आते हैं, या तो वो पूरी तरह से भरे हों या तो पूरी तरह से आधे भरे हों, ठीक है, वो कैसे होंगे आपके, अधिक स्थायी होंगे। कहना है इस प्रकार के विन्यास वाले परमाणुओं से, इस प्रकार के विन्यास वाले परमाणुओं से इलेक्ट्रॉन निकालने के लिए अधिक ऊर्जा की आवश्यकता पड़ती है। अगर इलेक्ट्रॉनिक विन्यास इस तरह का होगा किसी परमाणु में, तो इस तरह के इलेक्ट्रॉनों को निकालने के लिए हमें क्या होगी, अधिक ऊर्जा की आवश्यकता होगी। कब, जब या तो पूरी तरह से भरा हुआ कक्षक हो या पूरी तरह से आधा भरा हुआ कक्षक हो, ठीक है। जैसे द्वितीय आवर्त में अगर हम बात करें, द्वितीय आवर्त में बी ई टू, किसकी बात करें हम, बी ई की, जिसका परमाणु क्रमांक कितना होता है दो, तो इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या हो जाएगा, सॉरी चार, तो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या हो जाएगा टू एस टू। तो अब देखो जो एस कोश है वो कैसा है आपका, पूरी तरह से भरा हुआ है, ठीक है, तो इससे इलेक्ट्रॉन निकालना थोड़ा कठिन हो जाएगा, ठीक। एन एन की अगर हम बात करें नाइट्रोजन की, तो परमाणु क्रमांक कितना होता है सात, तो वन एस टू, और ये आपका क्या हो जाएगा two sorry two S two, और ये आपका क्या हो जाएगा टू पी थ्री। अब देखो इसमें जो पी आ रहा है, पी में आपके कितने इलेक्ट्रॉन आ रहे हैं यहाँ पे नाइट्रोजन वाले में तीन इलेक्ट्रॉन आ रहे हैं, जो कि पूरी तरह से आधा है, कैसा है, हाफ फिल्ड है, ठीक है, फुल्ली हाफ फिल्ड है, तो इसमें से भी इलेक्ट्रॉन निकालना थोड़ा कठिन हो जाएगा, ठीक है। कह रहा तृतीय आवर्त में अगर एम जी की बात करें, एम जी में क्या होता है थ्री एस टू, क्या होता है आपका, देखो मिटा रहा हूँ, तीसरे आवर्त में आपसे बात कर रहा है एम जी की, ठीक है, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास उसने दे दिया थ्री एस टू। अब देखो जो एस कोश है वो आपका कैसा है, पूरी तरह से भरा हुआ है, तथा पी की बात कर रहा है फास्फोरस, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास आपका दे रखा है थ्री एस टू और थ्री पी थ्री, तो इसमें भी आपका जो पी है वो कैसा है, पूरी तरीके से आधा भरा हुआ है, तो ये कैसे होंगे, अधिक स्थायी होंगे, ठीक है। कह रहा है के आयनन विभव, के आयनन विभव संभावित आयनन विभव से अधिक होते हैं। इनके जो आयनन विभव हैं वो कैसे होते हैं, हमेशा ज़्यादा होते हैं, क्योंकि इनका जो बाहरी कोश है वो या तो पूरी तरह से भरा हुआ होगा या कैसा होगा, पूरी तरह से आपका आधा भरा होगा। कैसा भरा होगा, आधा भरा होगा, तो ये भी आयनन विभव को प्रभावित करते रहते हैं, ठीक है। इनका एग्जैक्ट आयनन एग्जैक्ट आयनन विभव से कुछ इनका मान ज़्यादा होता है, ठीक है। I hope कि आपको समझ में आया होगा। और अगर आपको इसका पीडीएफ फॉर्म चाहिए वीडियो पीडीएफ पीडीएफ फॉर्म चाहिए तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको इसका पीडीएफ फॉर्म का लिंक मिल जाएगा, जहां से आप पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं और अच्छे से अपनी तैयारी कर सकते हैं। ठीक है, बने रहिए हमारे साथ, मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.